बढ़ते हैं। अब हमने यहाँ से ये शुरू किया है 2019 की तैयारी के बारे में। आपको डेट पता चल गई, डेट है दो जून, ठीक है ना। और मैंने अपना जो सारा प्लान बनाया है वो बनाया एक जुलाई से लेकर, ठीक है ना। तो इस ड्यूरेशन के बीच में आपको मिलते हैं इलेवन मंथ, इलेवन मंथ्स आपको मिलते हैं। इन इलेवन मंथ्स की मैंने एक पूरी स्ट्रेटेजी बनाई है, कौन से महीने में आपको क्या तैयार करना है और कैसे तैयार करना है, बिल्कुल बेसिक से ये मैंने तैयार किया। छः फेज मैंने रखे हैं इसमें, ठीक है ना। तो पहले फेज में मैंने एनसीईआरटी जुलाई और अगस्त, जिसमें दो महीने का एक फेज बनाया, एनसीईआरटी रखी है। इसके बाद में सोर्स बुक रखी है। इसके बाद में हमने रखा है ऑप्शनल सब्जेक्ट की ऑप्शनल सब्जेक्ट को भी हमें तैयार करना है, क्योंकि 500 मार्क्स का है ऑप्शनल सब्जेक्ट, ठीक है ना। दो पेपर हैं जो आपको कितने 250 मार्क्स के होते हैं, तो 500 मार्क्स बहुत है ना यहाँ पे मायने रखते हैं, तो इसके लिए भी। इसके बाद में जीएस फोर्थ पेपर के बारे में तैयारी करनी है और फोकस ऑन प्रीलिम्स। लास्ट में जब एंड में हम तीन महीने क्या करेंगे, फोकस करेंगे सिर्फ प्रीलिम्स पर, कि अगर प्रीलिम्स नहीं निकला तो हम फिर मेंस कैसे देने जाएंगे। अब एक एक फेज के बारे में बात करते हैं। तो पहला फेज यहाँ पे शुरू होता है हमारा, ठीक है ना, पहला फेज, ओके। इसमें देखो मैंने क्या रखा है, इसमें एनसीईआरटी पढ़नी है आपको। पहले फेज में क्या पढ़ना है, एनसीईआरटी पढ़नी है। टाइम कितना हमारे पास में, टाइम है दो महीने का, ओके। सिक्स टू टेन आपको है ना सारी एनसीईआरटी लेनी है, लेकिन कौन सी नहीं लेनी है, हिंदी एक नहीं लेनी है, इंग्लिश आपको नहीं लेनी है और मैथ्स आपको नहीं लेनी है। इसके अलावा जितनी बचती है वो सारी सिक्स टू टेन आपको एनसीईआरटीज लेनी है। इलेवंथ ट्वेल्थ की भी कुछ एनसीईआरटी लेनी है, जिनमें आपके पास में हिस्ट्री होगी, ज्योग्राफी होगी और पॉलिटिकल साइंस होगा, ओके। ये तो हुई बुक्स की बात कि यार बुक्स कौन सी लेनी है। अब है कि यार इन बुक्स को ले तो लिया मैंने, लेकिन इनको पढ़ूं कैसे, ठीक है। तो मैंने दो रीडिंग के लिए यहाँ पे बनाया है, ओके। फर्स्ट रीडिंग आपको करनी है एज ए नोवेल। अब देखो आपका क्या, आप अपर लेवल वाली क्लास में हो, ये जो छोटी छोटी बुक्स हैं आपको कहानी की तरह लगेगी, तो आप इसको पहले बार में क्या करोगे, नोवेल की तरह पढ़ोगे। सेकंड रीडिंग आपको करनी है कैसे यूपीएससी एस्पिरेंट की नज़र से, कि अब आप एक यूपीएससी एस्पिरेंट के तरह से पढ़ेंगे और कुछ शॉर्ट नोट्स भी आप बनाएंगे इनमें से, ओके। पढ़ना कैसे देखो इन एनसीईआरटीज को, इनको आपको ऐसे नहीं पढ़ना कि पहले आपने सारी की सारी सिक्स क्लास की पढ़ ली, उसके बाद में आपने सारी की सारी सेवन्थ क्लास की पढ़ ली, उसके बाद में एट्थ क्लास की पढ़ ली, तो ये आपको नहीं करना है, ठीक है ना। आपको क्या करना है, सब्जेक्ट वाइज पढ़ना है इनको। आपको ऐसे पढ़ना है कि पहले आपने मान लीजिए पॉलिटिकल साइंस ले लिया, तो पॉलिटिकल साइंस आपने पहले सिक्स का पढ़ा, उसके बाद में आपने सेवन्थ का पढ़ा, उसके बाद में आपने एट्थ का पढ़ा, ऐसे आपको पढ़ना है, नहीं कि आपको क्लास वाइज पढ़ना है, ओके। इसमें भी देखो एक काम आपको करना है कि आपको 55 डेज आपको पढ़ना है। दो महीने में से 55 दिन आपको एनसीईआरटी पढ़नी है, पाँच दिन आपको क्या करना है, लास्ट में टेस्ट देना है, यानी आपके पास में सिर्फ टाइम है 55 दिन पूरा करने के लिए। उसके बाद में लास्ट में आपको पाँच दिन देने हैं, वो टेस्ट को देने हैं। प्रीवियस ईयर्स के आपको पेपर लेने हैं, ठीक है, उन पेपर्स में से आपको क्वेश्चन देखने हैं कि एनसीईआरटी के कौन-कौन से क्वेश्चन उनमें आ रहे हैं, ठीक है। ये आपको काम करना है। यहाँ पे अगर आपने ये इतना अच्छा काम कर लिया तो समझ लीजिए आपको लाइफ टाइम फिर एनसीईआरटी पढ़ने की जरूरत नहीं पड़ेगी। और एनसीईआरटी अगर आप नहीं पढ़ेंगे तो ऐसे समझिए कि बहुत वीक, वीक पॉइंट रहेगा ये एनसीईआरटी नहीं पढ़ना आपका, क्योंकि एनसीईआरटी क्या एक बिल्कुल बेस है। एनसीईआरटी जो है ना वो क्या है, बिल्कुल एक बेसिक है यूपीएससी का। कोई बंदा ऐसा नहीं हो सकता जिसने एनसीईआरटी नहीं पढ़ी और फिर वो कहे कि मैंने यूपीएससी पास कर लिया, बिल्कुल पॉसिबल नहीं है ऐसा, ठीक है ना। ये आपको पढ़ना है, यहाँ पे आपकी बेसिक अंडरस्टैंडिंग भी बनेगी। प्लस यू जो एनसीईआरटी है ना, यहाँ से क्वेश्चन भी बहुत कवर होते हैं, ठीक है ना। एनसीईआरटी से जो है वो क्वेश्चन भी बहुत कवर होते हैं, इसलिए ये इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट हम बढ़ते हैं हमारे सेकंड फेज में, ठीक है। सेकंड फेज में हम पढ़ेंगे सोर्स बुक्स, कुछ हमें बुक इंपॉर्टेंट बुक्स है। अब हम थोड़ी देर पहले हम एनसीईआरटी पढ़ के आ चुके हैं, तो हमारा बेस तो क्या हो गया, क्लियर हो गया। अब हमें कुछ एडवांस बुक्स पढ़नी है, उन एडवांस बुक का भी मैंने यहाँ पे एक सेक्शन ए बना दिया। ऐसा कोई सेक्शन है नहीं, ये सिर्फ मैंने बनाया थोड़ी देर के लिए। टाइम कितना रहेगा हमारे पास में, टाइम वही हमारे पास में फिर से दो महीने। पहले आपको कितना पढ़ना था आपकी मर्जी पे है, बस आपको एनसीईआरटी कवर करनी है। यहाँ पे जो टाइम रहेगा हमारे पास में ये रहेगा छः घंटे का, कि हमें कम से कम यहाँ पे छः घंटे तो पढ़ना ही है। पहले दो महीने आपकी मर्जी पे है, बस आप पचपन दिन में एनसीईआरटी को कंप्लीट कर लीजिए, ओके। अब देखो, सबसे पहले मैंने यहाँ पे बुक ली है पॉलिटी। पॉलिटी में आपको लक्ष्मीकांत आप पढ़ सकते हो, इंग्लिश मीडियम वाले योजना पढ़ सकते हो, लक्ष्मीकांत हिंदी और इंग्लिश दोनों में आती है। इसके बाद में परीक्षा वाणी है, ये हिंदी मीडियम के लिए है केवल, और ये आते भी हिंदी में ही है। हिंदी में ये बहुत शानदार बुक है, हालाँकि लोग कम जानते हैं इसको, इसलिए रेफर नहीं करते, लेकिन मैं इसको प्रेफर करता हूँ। यहाँ पे बिल्कुल बहुत मैंने अच्छी तरह से इसको पढ़ा है, बहुत ही शानदार बुक है। और इसमें एक और फ़ायदा आपके पास में कि आप इसको जैसे ही पढ़ोगे ना, तो जैसे ही कोई पर्टिकुलर टॉपिक कंप्लीट होता है, इसमें उस पर्टिकुलर टॉपिक के क्या है सभी सब, सभी तरह से एग्जाम में आए हुए क्वेश्चन है। Not only UPSC but also state PCS के भी सभी इसमें क्वेश्चन हैं, जितने भी स्टेट पीसीएस में क्वेश्चन आते हैं वो सभी इन्होंने डाल रखे हैं, तो परीक्षा वाणी इसलिए बहुत इंपॉर्टेंट बन जाता है। ज्योग्राफी आपको कैसे पढ़नी है, फिजिकल ज्योग्राफी पढ़नी है वो जीसी लियोंग से पढ़नी है। हिंदी मीडियम, फिर उसके बाद में माजिद हुसैन जो आता है वो बहुत एक नॉन नाम है, और हिंदी मीडियम को तो मैं वापस यहाँ पे परीक्षा वाणी ही प्रेफर करूँगा कि हिंदी मीडियम वाले तो इस परीक्षा वाणी को पढ़ें, आपको रियल में बहुत अच्छा लगेगा। हिस्ट्री कैसे पढ़नी है, एनसीईआरटी आप पढ़ ही रहे हो, इसके बाद में स्पेक्ट्रम और बिपिन चंद्रा ये पढ़ लीजिए आप। यहाँ पे भी मैंने वही शेड्यूल रखा है, 55 डे आपको पढ़ना है और पाँच दिन आपको रखने हैं वो टेस्ट के लिए रखने हैं कि पाँच दिन आपको क्या करना है, टेस्ट देना है। टेस्ट कैसे देना है, प्रीवियस ईयर्स के पेपर लेना, उनमें से आप देखना कि आपके पॉलिटी के कितने क्वेश्चन हो रहे हैं आपसे, ज्योग्राफी कितनी हो रही है, हिस्ट्री कितनी हो रही है। उससे आपको पता चलता रहेगा कि यार मैंने तैयार क्या किया है, मेरे से हो रहा है नहीं हो रहा है, क्वेश्चन भी हो रहे हैं नहीं हो रहे हैं, ओके। अब आ जाओ तीसरे फेज में, और यहाँ पे हमारे पास में क्या है, यहाँ पे हमारे पास में है ऑप्शनल सब्जेक्ट, ठीक है। ऑप्शनल सब्जेक्ट आपको चूज करना है, जिसके एक ऑप्शनल सब्जेक्ट आपको चूज करना है जिसके आपके पास में पेपर कितने होंगे, दो होंगे, और ये फिफ्टी फाइव हंड्रेड मार्क्स का होता है, इसलिए बहुत ही मायने रखता है, ठीक है ना, बहुत इंपॉर्टेंट है। और कुछ सोर्स बुक भी मैं बताऊंगा जहाँ पे जो बी सेक्शन की है, मतलब कि जो पहले जो हमने ए सेक्शन चूज किया था उनसे मैंने कुछ बुक्स क्या छोड़ दी थी, उनको मैंने सेक्शन बी बना दिया। बस इतना सा फर्क है कि टोटल जितनी बुक्स थी उनको दो फेज में पढ़ रहे हैं, इसलिए मैंने ए सेक्शन बना दिया और बी सेक्शन बना दिया। बाकी इसमें और ऐसे कोई सेक्शन है नहीं, ए और बी जैसा कुछ नहीं है इसमें।
टाइम इस बार हमने रखा है तीन महीने, नवंबर, दिसंबर, जनवरी, ठीक है? जनवरी तक का शेड्यूल है। ऑप्शनल सब्जेक्ट को आपको पढ़ना है चार घंटे और इसके बाद में सोर्स बुक को पढ़ना है आपको दो घंटे, क्योंकि कमी सोर्स बुक है यहाँ पे, पहले हमने कवर कर ली। और एक नई चीज़ मैंने यहाँ पे जोड़ी है करंट अफेयर्स, वो आपको एक घंटे पढ़ना पड़ेगा अब से। करंट अफेयर भी कब से? नवंबर से आपको करंट अफेयर पढ़ना ही पढ़ना होगा, ठीक है। वैसे देखो यूपीएससी में एक साल का, वन ईयर का करंट अफेयर पूछा जाता है, ठीक है ना। लेकिन अब उस स्टेज में जब आपने जून में, आपने जुलाई में स्टडी शुरू करी है, उसी स्टेज में मैं आपको कहता कि आप करंट अफेयर पढ़ो, तो ये बहुत बोरिंग सा काम होता, क्योंकि आप अभी स्टडी के टच में ही नहीं आए हो ना। तो अब क्या आप एक यूपीएससी एस्पिरेंट की नज़र से काम कर रहे हो, क्योंकि चार महीने हो गए आपको काम करते करते, तो आप करंट अफेयर को भी क्या यूपीएससी के नज़र से देखोगे। तो अब इसलिए मैंने करंट अफेयर को जोड़ा है। वैसे एक साल का करंट अफेयर आता है, बाकी का करंट अफेयर आप कहाँ से पढ़ेंगे, बाकी का आप पढ़ोगे मैगजीन से, ठीक है ना। और ये आपको अभी क्या न्यूज़पेपर से आपको हिट करना है सब कुछ। सोर्स बुक कौन सी पढ़नी है, इकोनॉमिक्स आपको पढ़नी है, जिसमें आप रमेश सिंह ले सकते हैं। एनसीईआरटी आपने पहले पढ़ी ली, ठीक है ना। इसके लिए आप क्या पढ़ेंगे, रमेश सिंह पढ़ेंगे, रमेश सिंह अच्छी बुक है। एनवायरनमेंट नोट्स मिल जाते हैं इसके, नोट्स इसमें आप ले सकते हो, शंकर के नोट्स ले सकते हो। जनरल साइंस, इसके लिए आप स्पेक्ट्रम पढ़ सकते हो, ठीक है ना। तो ये आपको क्या करना है, ये आपको बुक्स पढ़नी है। तीन ही बुक्स बची है यहाँ पे अब, ठीक है। तीन बुक तो है ही नहीं, कुछ तो नोट्स ही हैं आपके पास में। ओके, करंट अफेयर आपको पढ़ना है। करंट अफेयर के लिए आप क्या पढ़ें, द हिंदू पढ़ें, हिंदी या इंग्लिश दोनों वाले द हिंदू पढ़ें। अगर कोई लोग राजस्थान से जो बिलोंग करते हैं वो दैनिक भास्कर पढ़ सकते हैं। दैनिक भास्कर का जो स्टैंडर्ड है राजस्थान में अच्छा है, ठीक है। तो राजस्थान वाले क्या पढ़ सकते हैं, दैनिक भास्कर पढ़ सकते हैं। ओके, बाकी द हिंदू अगर आपसे पढ़ा जाता है, इंग्लिश मीडियम को तो पढ़ना ही है और हिंदी मीडियम भी पूरी पूरी इसको कोशिश करें, ठीक है। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं अब हम, है ना। अब देखो हमने जो टाइम दिया वो पहले दो महीने दिया एनसीईआरटी को, उसके बाद में दो महीने दिया हमने सोर्स बुक को, उसके बाद में तीन महीने हमने ऑप्शनल और सेक्शन बी को टाइम दे दिया। जो टाइम हमारा निकल चुका वो निकल चुका सात महीने। अब हमारे पास में कितना टाइम बचा है, हमारे पास में जो बचा है वो बचा है सिर्फ चार महीने और बचे हैं, तब क्या हो जाएंगे हमारे ग्यारह महीने कंप्लीट हो जाएंगे। अब हम ये तो देखें ना कि यार सात महीने में हम कहाँ पे आए, कुछ किया या नहीं किया, या फिर हम ऐसे ही अंधाधुन है ना पेड़ काटने वाला काम कर रहे हैं कि पता ही नहीं चला क्या हुआ, वेयर we are now, है ना। तो टाइम कितना हो गया, हमें स्पेंड कर दिया सात महीने में, और हमारे अचीवमेंट क्या है अब हमें ये देखना है। How much syllabus I cover, मैंने सिलेबस कितना कवर किया ये भी हमें जानना है, और स्टिल नीड टू कंप्लीट किया यार बच गया क्या वो भी हमें देखना है। क्योंकि तैयारी देखो यही होती है कि आपको हर स्टेज में पता होना चाहिए कि आपने क्या किया है, कितना आपने कवर कर लिया और कितना बाकी है। ये तीनों चीज़ें आपके माइंड में हमेशा रहनी चाहिए कि आपका अचीवमेंट तो क्या है और बाकी क्या है। ये दोनों चीज़ें रहेंगी ना तभी आपकी जो स्ट्रेटजी है ना वो काम करेगी। जो स्ट्रेटजी है ना वो काम कब करती है, तभी काम करती है जब आपको ये पता हो आपने क्या कर लिया और क्या बाकी है।
अब हम देखते हैं कि हमने क्या कवर किया है, ठीक है। तो देखो करंट अफेयर हमने पढ़ने शुरू कर दिए और अभी हम चार महीने और करंट अफेयर पढ़ लेंगे, ठीक है ना। तो करंट अफेयर हमारा ऐसे समझ लिए कवर मानिए आप, क्योंकि तीन महीने तो हमने पढ़ लिए, ठीक है, और चार महीने आगे वाले और पढ़ लेंगे तो प्रीलिम्स में करंट अफेयर हमारा काम आ जाएगा। हिस्ट्री हमने पूरी पढ़ ली, क्योंकि हिस्ट्री के लिए हमने पहले तो क्या पढ़ लिया था, एनसीईआरटी पढ़ ली और उसके बाद में बिपिन चंद्रा वगैरह पढ़ ली, तो हिस्ट्री हमारा कवर हो गया। ज्योग्राफी, ज्योग्राफी भी हमारा कवर हो गया क्योंकि एनसीईआरटी हमने पढ़ ली है, ठीक है। इसके बाद में जीसी लियोंग से फिजिकल ज्योग्राफी पढ़ ली है, ठीक है। तो ये हमारा काम यहाँ पे हो गया ज्योग्राफी वाला कवर। एनवायरनमेंट, एनवायरनमेंट जो है वो ट्वेल्थ की बायो में से हमको पढ़ लेना है, तो एनसीईआरटी में यहाँ पे एनवायरनमेंट भी कवर हो गया और शंकर के हम नोट्स पढ़ लेंगे तो ये यहाँ पे भी कवर हो जाएगा। इस तरह से एनवायरनमेंट में हमारा बहुत कुछ कवर हो चुका। इंडियन पॉलिटी एंड गवर्नेंस पूरी तरह से कवर हो चुका है क्योंकि हमने इसके लिए क्या पढ़ लिया, एनसीईआरटी तो पढ़ ही ली और प्लस हमने जो है वो लक्ष्मीकांत भी पढ़ ली, कुछ लोगों ने परीक्षा वाणी भी पढ़ ली, तो हमारा Indian polity and governance complete हो गया। इकोनॉमिक्स हमारी कवर हो चुकी है, जनरल साइंस भी हमने पढ़ ली है, ठीक है। तो इसका मतलब मैं ये कहूँ कि सात महीने में हमने प्रीलिम्स के जीएस को पेपर को तो पूरी तरह से तैयार कर लिया है, यहाँ पे कुछ नहीं बचा इसमें, ठीक है ना। तो ये तो विन विन वाली सिचुएशन होगी, ठीक है, कि यहाँ पे बिल्कुल है ना विन विन वाली सिचुएशन है कि यहाँ पे हमने ये किया है सात महीने में। और देखते हैं कि और इसके अलावा क्या किया, व्हाट आई हैव डन और बाकी क्या है। अब देखो कंपैरिजन कर रहा हूँ मैं बिल्कुल प्रीलिम्स और मेंस दोनों में कि हमने क्या क्या पढ़ लिया। तो प्रीलिम्स में हमने क्या पढ़ लिया, जीएस का पेपर पूरी तरह से पढ़ लिया, लेकिन सी सेट हमारा अभी भी बाकी है। तो ये ध्यान में रखना है कि जो हमारे पास में अभी चार महीने बचे हैं उसमें एक काम तो हमारा यही है, सी सेट वाला ही है, ठीक है। मेंस में हमने क्या पढ़ा, जीएस फर्स्ट पेपर पढ़ लिया। जीएस फर्स्ट में क्या आता है, इंडियन हेरिटेज यानी कि हिस्ट्री एंड कल्चर आता है और ज्योग्राफी आती है, तो ये हमने पढ़ लिया। यहाँ पे मैं राइट टिक लगा सकता हूँ, यहाँ पे भी राइट टिक लगा सकता हूँ, यहाँ पे भी। इसी के साथ में जो फर्स्ट पेपर है उसमें एक चीज़ और आती है वो है सोसाइटी, जो हमने नहीं पढ़ी, इसका मतलब सोसाइटी पढ़ना बाकी है। Okay, paper two, paper two में आता है गवर्नेंस, इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन, जो हमने पूरी तरह से पढ़ लिया है। तो यहाँ पे भी मैं खुश हूँ क्योंकि मैंने इसको भी कवर कर लिया, मेरी जो सात महीने की स्टडी थी उसमें। जी एस थ्री, इसमें बायोडाइवर्सिटी आती है जिसको मैंने कवर कर लिया, एनवायरनमेंट को कवर कर लिया, लेकिन क्या कवर नहीं किया मैंने, टेक्नोलॉजी को अभी तक मैंने टच नहीं किया, डिजास्टर मैनेजमेंट को मैंने अभी तक नहीं पढ़ा है, ये बाकी है मेरे पास में। पेपर फोर्थ, पेपर फोर्थ के बारे में अगर मैं कहूँ तो हमें यहाँ पे थोड़ा सा ना उदास होने की ज़रूरत है क्योंकि पेपर फोर्थ में जो एथिक्स और इंटीग्रिटी है उसके बारे में मैंने अभी तक टच भी नहीं किया इसको, तो ये मेरा पूरा का पूरा पेपर फोर बाकी रह गया। ओके, ऑप्शनल, ऑप्शनल भी मैंने पढ़ लिया, ठीक है। तो ऑप्शनल वाले में भी विन विन वाली सिचुएशन है कि मैंने ऑप्शनल भी क्या हो गया, मेरे को तीन महीने हो गए ऑप्शनल को पढ़ते हुए, और मेरे को मेंस में फिर टाइम भी तो मिल जाएगा ना कि जैसे ही मेरा दो जून को एग्जाम होएगा उसके बाद में नेक्स्ट हमारा मेंस का एग्जाम कब होएगा, सितंबर में होएगा, इसके बीच मेरे को फिर से टाइम मिल जाएगा, तो मैं फिर से मेरे ऑप्शनल को देख लूँगा और जी एस फोर पेपर को भी मैं देख लूँगा। ओके, अब बढ़ते हैं आगे। अब मैंने बनाया फेज फोर। फेज फोर का जो हमारा टाइम है वो मैंने सिर्फ एक महीने रखा है यहाँ पे, और सिक्स आवर डेली पढ़ना है और करंट अफेयर को भी एक घंटे आपको डेली पढ़ना है, ठीक है ना। साथ में अब आपको क्या करना है, करंट अफेयर को लिंकेज करना है। लिंकेज कैसे करना है, मान लीजिए कि जैसे कि राजस्थान में राष्ट्रपति शासन लग गया आज, ठीक है। अब राष्ट्रपति शासन लग गया तो आपने इस राष्ट्रपति शासन को सिर्फ ये नहीं पढ़ना है कि राजस्थान में राष्ट्रपति शासन लग गया, इस न्यूज़ को आपको देखना है सबसे पहले तो पॉलिटिकल व्यू से, इसके बाद में आपको देखना है जियोग्राफिकल व्यू से, ठीक है ना, और इसके बाद में और अगर इसका कोई व्यू बनता है तो उसके अकॉर्डिंग। पॉलिटिकल व्यू देखो क्या कहता है कि राष्ट्रपति शासन कैसे लगा सकते हैं, ठीक है ना, कब लगा सकते हैं और इसके लिए कैसे परमिशन मिलती है, स्टेट गवर्नमेंट के क्या एक्शन होते हैं, सेंट्रल गवर्नमेंट के क्या एक्शन होते हैं। जियोग्राफी को क्या करना है, आपको राजस्थान की लोकेशन का पता लगाना है कि कहाँ पे है, राजस्थान में अगर डेजर्ट पार्ट है तो वो कितना है, उसका क्या इफेक्ट है, पाकिस्तान के साथ में बाउंड्री राजस्थान बनाता है तो वो आपको देखना है। तो इस तरह से आपको ज्योग्राफिकल एक्शन से देखना है इसको और पॉलिटिकल एंगल से भी आपको देखना है किसको, करंट अफेयर्स को, ठीक है। और करंट अफेयर पढ़ते पढ़ते भी आपको कितने दिन हो गए, आपको यहाँ पे जो है सात महीने हो गए करंट अफेयर को पढ़ते हुए। तो अब आप क्या करोगे, लिंकेज करोगे आराम से और आपके सारे बेसिक सब्जेक्ट भी कवर है। ओके, फेज फोर में क्या करना है, जीएस पेपर फर्स्ट में हमने एक सोसाइटी छोड़ दिया था, वो यहाँ पे पढ़ लेना है आराम से, नोट्स से हो जाएगा ये, ठीक है ना, ज़्यादा कुछ नहीं है, चार पाँच दिन के नोट्स हैं। आईआर को थोड़ा सा समझ लेना है। इसके बाद में टेक्नोलॉजिकल डिजास्टर मैनेजमेंट हम पढ़ेंगे, एथिक्स और इंटीग्रिटी जिसकी एक ही बुक आती है केवल, ठीक है ना, वो हमें पढ़ लेनी है यहाँ पे जी एस फोर के लिए। कितने टाइम देना है, एक महीना देना है, छः घंटे, जितना हो सके उतना ठीक है। क्वालिफाइड पेपर अगर हमसे देखा जाए तो हम इसको देख लेंगे, ऐसे हमने अभी तक नहीं देखा, ऐसे में कुछ नहीं है, आपको लिखने की प्रैक्टिस करनी है। आपकी जितनी रिटर्न प्रैक्टिस होगी उतने आपका ऐसे क्या हो जाएगा, कवर हो जाएगा, ठीक है। तो इस तरह से हमें एक महीना देना है, वो उन बचे हुए सब्जेक्ट को देना है जो जीएस मेंस के अकॉर्डिंग बच गए, जो जीएस मेंस क्या पूरा मेंस के अकॉर्डिंग जो बच गए। अब हम यहाँ से जब निकलेंगे इस एक महीने बाद में तो हमारा मेंस तो पूरी तरह से तैयार हो चुका होगा, ठीक है ना। और प्रीलिम्स हमने पहले ही तैयार कर लिया, प्रीलिम्स में जीएस तैयार कर लिया हमने पूरी तरह से, बस हमारा सी सेट रह रहा है यहाँ पे। अब हमारे पास में आगे सफिशिएंट टाइम भी है, सी सेट को भी कवर करेंगे और रिवीजन भी बहुत अच्छे से करेंगे। अब हमारे पास में आ गया फेज फाइव, जिसमें टाइम हमारे पास में थ्री मंथ्स। करना क्या है, प्रीलिम्स फोकस तैयारी करनी है बस, सब कुछ भूल जाएंगे अब, है ना। मेंस मैंने किया, ऑप्शनल मैंने किया, क्या था क्या नहीं था, बस एक ही बात ध्यान रखनी है कि प्रीलिम्स, अब प्रीलिम्स को फोकस करके स्टडी करनी है। करंट अफेयर पर अब हम ज़्यादा फोकस करेंगे, लास्ट के थ्री मंथ्स है, लिंकेज पावर बढ़ा देंगे हमारी कि कैसे एक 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 चीज़ को लिंक करना है और हमें ध्यान रखना है, ठीक है। इसके बाद में जो मिनिमम स्टडी टाइम होगा वो आठ घंटे मिनिमम है, इसको आप मैक्सिमम दस कर सकते हो, बहुत अच्छी बात है। इसके बाद में आप इसको बारह कर सकते हो तो भी बहुत अच्छी बात है। बाकी अगर आठ से कम आप कर रहे हो ना तो समझ लीजिए थोड़े से चांसेस आपके कम हो जाएंगे। क्या करना है, करंट अफेयर्स को बहुत अच्छे से ध्यान देना है। अब एनसीईआरटी का रिवीजन करना है, क्योंकि हमने थोड़े से क्या बना लिए थे वहाँ पे, पहले शॉर्ट नोट्स बना लिए थे हमने, और अब शॉर्ट नोट्स की हमें ज़रूरत पड़ेगी रिवीजन करने के लिए, क्योंकि पूरी की पूरी जो एनसीईआरटी की बेस बुक्स है वो नहीं रिवीजन कर सकते अब, अब सिर्फ नोट्स रिवीजन करना है। सोर्स बुक आपको रिवीजन करनी है, टेस्ट ज़्यादा से ज़्यादा देने आफ्टर थर्टी डेज, यानी कि आपने क्या हुआ कि एक महीना निकाल दिया ऐसे करते करते ऊपर जो मैंने काम बताए, अब आपके पास में बचे दो महीने।
इन दो महीनों में आपको पर डे टेस्ट देना है, कम से कम पचास क्वेश्चन का तो आपको देना ही देना होगा टेस्ट, ठीक है ना। अगर आप ऐसे पचास क्वेश्चन का टेस्ट पर डे दोगे तो आपके पास में साठ दिन है टेस्ट देने के लिए, तो कम से कम तीन हज़ार क्वेश्चन आपकी आंखों के आगे से निकलेंगे। और इन्हीं तीन हज़ार क्वेश्चन में से डायरेक्ट मान लीजिए कि पचास से साठ क्वेश्चन, या मान लीजिए बेकार से बेकार रेशो बीस से अगर तीन तीस क्वेश्चन इन्हीं में से अगर डायरेक्ट आ जाते हैं तो आपको सिर्फ वहाँ पे राइट टिक करना होता है, ये मेरा सही, ये मेरा सही, आपको ऐसे करना है। और जो आपका कॉन्फिडेंस है वो उसी टाइम पे बहुत अच्छा हो जाएगा, ठीक है। प्रीवियस ईयर्स के पेपर आपको सॉल्व करने हैं यहाँ पे, ठीक है ना। जितने ज़्यादा क्वेश्चन पेपर सॉल्व करोगे आपकी नज़रों के आगे से क्वेश्चन क्या ज़्यादा से ज़्यादा निकलेंगे और आप आराम से क्वेश्चन कर पाओगे वहाँ पे। प्रैक्टिस आपको जितनी ज़्यादा टेस्ट की करोगे ना उतना ही सबसे ज़्यादा काम रहेगा यहाँ पे प्रीलिम्स में, ठीक है ना। क्योंकि प्रीलिम्स में क्या है, सब कुछ फैक्चुअल आता है, ओके। कुछ क्वेश्चंस आते हैं जो होते हैं थीम बेस्ड, बाकी ज़्यादा से ज़्यादा चीज़ें फैक्चुअल होती है। तो आपको इसी तरह से आप इसको मेंटेन करोगे तो यहाँ पे बहुत अच्छी सिचुएशंस बनती है आपकी, ओके। इसके बाद में फेज सिक्स है। फेज सिक्स कुछ नहीं है, यहाँ पे एक दिन आपको आराम से बी हैप्पी रहना है, बी कॉन्फिडेंट रहना है, you done very well. आपने जो अब तक की जो ग्यारह महीने की स्टडी करी है वो बहुत शानदार स्टडी करी है। तो यहाँ पे आपको हैप्पी रहना है, कॉन्फिडेंट रहना है, अपने आप को कॉन्फिडेंट रखिए, क्योंकि सब कुछ तो आपने पढ़ा है। और लास्ट में आपने जो तीन महीने चार महीने दिए हैं वो प्रीलिम्स को भी बहुत अच्छे से दिए हैं, एक एक चीज़ को आपने बहुत अच्छे से कर लिया है, ओके। खुद पे आप ज़्यादा से ज़्यादा विश्वास रखें और पेशेंस सबसे ज़्यादा रखें। पेशेंस देखो रखने की जरूरत क्यों पड़ेगी, क्योंकि क्वेश्चन नंबर एक से लेकर जो हंड्रेड जो क्वेश्चन आप हंड्रेड तक पहुंचोगे ना जीएस के पेपर में, सब कुछ तो जीएस का पेपर ही है वैसे देखो। तो यहाँ पे जो आपके पास में दो घंटे मिलेंगे आपको, दो घंटे का मतलब है एक सौ बीस आपको मिनट मिलेंगे यहाँ पे, ठीक है। एक सौ बीस मिनट आप अपने आप को अगर सही तरीके से मेंटेन कर लेते हैं, पेशेंस रखते हैं, तो बहुत कुछ आपको अचीव हो जाएगा। मान लीजिए एक से लेकर दस क्वेश्चन यहाँ तक आप पहुँचे, ठीक है ना, एक से लेकर दस क्वेश्चन आपके दस के दस गलत हैं, आपको कुछ नहीं आया, तो आप तो क्या हो जाओगे यहाँ पे, आप तो ऐसे हो जाओगे कि यार मैं तो फेल हो गया, ये लो अब मैं क्या करूँ। नहीं, यहाँ पे कुछ भी नहीं बिगड़ा आपका। अब यहाँ पे क्या हो जाएगा, नाइन्टी क्वेश्चन बचेंगे आपके पास में अभी भी, और आपको राइट कितने करने हैं, राइट करने हैं वही लगभग फिफ्टी से फिफ्टी फाइव। तो आप क्या सोचोगे कि दस क्वेश्चन मेरे वो गलत हुए हैं या मेरे को वो वाले नहीं आ रहे हैं जो मेरे को तो छोड़ने थे, यानी कि आपको लगभग थर्टी से फोर्टी क्वेश्चन तो आपको वैसे भी स्किप करने हैं, छोड़ने हैं। तो समझ लीजिए आपको स्टार्टिंग वाले दस क्वेश्चन आपने छोड़ दिए। तो यहाँ जरूरत होती है पेशेंस की और स्ट्रेटजी की, कि ऐसे नहीं कि आपने यहीं पे है ना क्या हो गया, अपना सारा मतलब बैलेंस खो दिया और आप आगे के क्वेश्चन नहीं कर पाए। वन हंड्रेड एंड ट्वेंटी मिनट्स, ठीक है, बहुत लंबी ड्यूरेशन है, और एक क्वेश्चन से लेकर आप हंड्रेड क्वेश्चन तक जाओगे, ये भी बहुत लॉन्ग डिस्टेंस है। आप इसको बहुत लॉन्ग डिस्टेंस मान के चलिए, ऐसे नहीं है कि पेपर हाथ में आया सौ क्वेश्चन, एक ही क्वेश्चन सौ क्वेश्चन है, नहीं नहीं, अलग अलग सारे हंड्रेड क्वेश्चन हैं, okay. Need to fifty five right question, आपको सिर्फ फिफ्टी फाइव क्वेश्चन राइट करने हैं, सारा फोकस आप यहीं पे रखें, आपका गलत क्या हो रहा है सही क्या हो रहा है उसको भूल जाएं, कॉन्फिडेंस रखें कि फिफ्टी फाइव क्वेश्चन मेरे को एनी how करने हैं, ठीक है। इसके बाद में वही मेरी एक जो मैंने कहा था शुरू में, अगर काम के प्रति पागलपन हो तो आप इतिहास रचेंगे, डेफिनेटली आपको सक्सेस मिलेगी। बस काम के प्रति पागलपन होकर आप काम करेंगे तो पागलपन के साथ में एक स्ट्रेटेजी की भी जरूरत थी जो मैंने आपको बताई है। Good luck, all the best, ठीक है।